हेलो प्यारे बच्चों, क्या हाल चाल है आप सभी के डियर स्टूडेंट्स। तो देखिए प्यारे बच्चों, अपने चल रहा था फिजिक्स का चैप्टर नंबर 4 जिसका नाम है ELECTRIC CAPACITANCE, ठीक है। और आज अपने पार्ट नंबर 8 इसका discuss करेंगे। और जो अपने आज के टॉपिक है बच्चों, वो एक बड़ा टॉपिक है capacitance of a spherical capacitor, ठीक है। इसको इधर करके दिखा देता हूँ मैं आपको। Capacitance of a spherical capacitor आपको क्या करना है, फाइंड करना है। इससे जस्ट पहले आप पैरेलल प्लेट कैपेसिटर के बारे में डिटेल से पढ़ चुके हो। आज अपने spherical capacitor क्या होता है, क्या उसकी स्ट्रक्चर होती है, किस तरह से वो वर्क करता है, वो सारी चीज़ें अपने इसमें discuss करने जा रहे हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी आज की वीडियो। तो देखिए प्यारे बच्चों, अपना टॉपिक है जो अपना capacitance of spherical capacitor. Spherical capacitor की आपको capacitance फाइंड करनी है, ठीक है। तो अपने जो देखो spherical capacitor पहले होता क्या है उसके बारे में समझ लेते हैं। तो सबसे पहले जो इसकी डेफिनेशन है वो आपको दी हुई है यहाँ पे। डेफिनेशन क्या है spherical capacitor की, कि टू कंसेंट्रिक स्फेरिकल कंडक्टर्स, यानी कि क्या हो आपके पास दो कंसेंट्रिक स्फेरिकल, दो स्फेरिकल क्या हो कंडक्टर्स हो आपके पास। और दूसरी खासियत उनकी क्या है कि वो दोनों कंसेंट्रिक होने चाहिए, ठीक है। कंसेंट्रिक मतलब दोनों का सेंटर एक ही होना चाहिए। ऑफ नियरली इक्वल साइज, दोनों का साइज लगभग क्या हो, इक्वल हो। नियरली इक्वल का मतलब भी लगभग अप्रोक्सीमेट इक्वल से है, लेकिन बिल्कुल इक्वल नहीं है, 100% इक्वल नहीं है, 99% इक्वल साइज है। One of the conductor is given a plus Q charge and another an equal and opposite minus Q is called spherical conductor या spherical capacitor आना था यहाँ पे, कंडक्टर लिख दिया मैंने गलती से, आप यहाँ पे काट के बच्चों क्या कर लेना, कैपेसिटर कर लेना, ठीक है। इसको नोट्स जब आपको दूंगा उसमें सही कर दूंगा। यानी कि जो अपना spherical capacitor है उसमें क्या चीज़ होगी, उसमें दो कंसेंट्रिक्स क्या होंगे, कंडक्टर्स होंगे। कंसेंट्रिक है मतलब दोनों का सेंटर होगा, और सेंटर किसका होता है, स्फीयर का होता है, तो मतलब दो स्फीयर्स होंगे। और स्फीयर्स कैसे होंगे, दोनों ही कंडक्टिंग होंगे, दोनों का साइज लगभग क्या होगा, इक्वल होगा। और एक स्फीयर पे तो प्लस क्यू चार्ज होगा और दूसरे पे माइनस क्यू चार्ज होगा। तो इसको ही अपनी इस अरेंजमेंट को ही अपने क्या बोल देंगे, जो spherical capacitor, ठीक है। तो ये डेफिनेशन इसकी समझ में आ गई। अब नेक्स्ट इसमें पॉइंट क्या दिया हुआ है, in this capacitor internal sphere में बी हॉलो और सॉलिड। यानी कि इस ये वाला जो कैपेसिटर है ना, जो आपका स्फेरिकल, इसमें जो इंटरनल स्फीयर है, दो स्फीयर होंगे इसमें, एक इंटरनल होगा और एक एक्सटर्नल होगा। तो ये इसमें मैंने दो स्फीयर शो कर रखे हैं आपको, एक तो ये आपको ब्लू कलर में या वायलेट कलर में दिख रहा होगा और एक ये वाइट कलर में, ठीक है। तो इसमें ये वाला इंटरनल स्फीयर है और ये वाला एक्सटर्नल स्फीयर है, ठीक है। तो इंटरनल स्फीयर इसमें क्या होगा, ये हॉलो भी हो सकता है और सॉलिड भी हो सकता है। लेकिन जो बाहर वाला है यानी जो एक्सटर्नल स्फीयर होगा, ये वाला स्फीयर, ये क्या होगा, होलो या सॉलिड होगा बताओ, होलो होगा या सॉलिड होगा, सोचो आप खुद। तो देखो क्या होगा कि अगर ये वाला स्फीयर इस बाहर वाले स्फीयर के अंदर पड़ा है तो मतलब अंदर पड़ा है तो होलो ही होगा। सॉलिड के अंदर रख सकते हो क्या आप कोई स्फीयर? नहीं रख सकते। तो मतलब जो एक्सटर्नल स्फीयर है वो ऑलवेज होलो होगा, लेकिन जो इंटरनल स्फीयर है वो होलो भी हो सकता है और सॉलिड भी हो सकता है। ये चीज़ समझ आ गई। अब नेक्स्ट क्या है, स्ट्रक्चर ऑफ SPHERICAL CAPACITOR। इसकी स्ट्रक्चर क्या होती है, ठीक है। ये वैसे तो ग्रीन पेन में मैंने लिखा हुआ है, डार्क मोड में करते ही सारे पेन वाइट हो जाते हैं जो डार्क होते हैं, ठीक है। तो स्ट्रक्चर ऑफ SPHERICAL CAPACITOR, इसकी स्ट्रक्चर क्या होती है और कैसे ये वर्क करता है, ठीक है, वो समझना है अपने को इसका। तो अब देखो स्ट्रक्चर समझने से पहले मैं आपको पहले डायग्राम समझा देता हूँ, फिर अपने थ्योरी पढ़ेंगे। तो देखो ये डायग्राम है आपके सामने, इस डायग्राम में क्या चीज़ है, दो स्फीयर्स हैं आपके पास, एक स्फीयर का नाम है ए और दूसरे स्फीयर का नाम है बी। ए है वो एक्सटर्नल स्फीयर है और बी है वो इंटरनल स्फीयर है, ठीक है। और दोनों ही कैसे स्फीयर हैं, कंडक्टिंग है। और होलो या सॉलिड कौन कौन सा होगा वो मैंने आपको बता दिया है, ठीक है, कि अंदर वाला होलो या सॉलिड हो सकता है लेकिन बाहर वाला हमेशा होलो स्फीयर होगा। दूसरी खासियत इन स्फीयर्स की क्या है कि जो ये स्फीयर्स का साइज है वो लगभग क्या है, अप्रोक्सीमेट सेम सा है, ठीक है। लेकिन अंदर वाला जो स्फीयर है, इंटरनल स्फीयर है, वो थोड़ा सा छोटा होता है और बाहर वाला क्या होता है, बड़ा होता है। अब आपको देखने में तो ऐसे लग रहा होगा कि सर ये वाला जो गैप है ना स्फीयर्स के बीच है ये काफ़ी ज़्यादा है। तो ये बच्चों ओनली इसकी स्ट्रक्चर में ही ज़्यादा है, क्योंकि अगर अपने बहुत ही नज़दीक स्फीयर बना दें, एक दूसरे के नियर बाई बना दें, तो उससे क्या होगा, अपने स्ट्रक्चर नहीं समझा सकते इसकी, ठीक है। तो तभी ये अंदर वाला अपने छोटा बना लेते हैं और ये बड़ा बना लेते हैं। और अपने जो एक्सटर्नल यानी जो बड़ा स्फीयर है उसकी रेडियस को अपने एज्यूम कर लेते हैं कितनी है, आर वन है, और जो इंटरनल छोटा स्फीयर है उसकी रेडियस अपने आर टू एज्यूम कर सकते हैं। अब आप इसमें आर वन आर टू कोई मर्जी एज्यूम कर लो, वो ज़रूरी नहीं है। मैं आपकी बुक के हिसाब से चल रहा हूँ कि कल को अगर आप बुक उठा के देखो ना तो उसमें ऐसा दिया हुआ है तो मैं उसी हिसाब से आपको करवा रहा हूँ, ठीक है। तो आप इसमें आर वन आर टू कोई भी ले सकते हो, लेकिन बुक के हिसाब से आपको बड़े स्फीयर की रेडियस आर वन और छोटे की आर टू लेनी है। अब आपको क्या करना है इसमें, अब एक चीज़ आपको यहाँ पे ये पता होनी चाहिए बच्चों, जो आपने पैरेलल प्लेट कैपेसिटर पढ़ा था तो उसका फॉर्मेशन कैसे किया था, उसको कैसे बनाया था आपने, तो उसमें आपने क्या किया था, दो प्लेट्स ली थी ऐसे कंडक्टिंग प्लेट्स थी, तो उस प्लेट्स पर एक प्लेट पर आपने क्या किया, प्लस क्यू चार्ज दिया, ठीक है। अगर आपको पैरेलल प्लेट कैपेसिटर की वर्किंग आती है या उसका प्रिंसिपल आता है आपको, तो बिल्कुल आप इसका SPHERICAL CAPACITOR का भी आराम से समझ सकते हो, बिल्कुल सेम है।
तो तभी मैं आपको वो रिपीट करवा रहा हूँ। एक प्लेट में प्लस क्यू चार्ज दिया और दूसरी प्लेट क्या थी, अनचार्ज थी, इस पर कोई चार्ज नहीं था, तो इसको इसके पास लेके आए, ठीक है। ये वाला गैप भी अपने उसमें क्या लिया था, बहुत ही कम लिया था, इसको पास लेके आए तो अब यहाँ पे क्या होगा, इंडक्शन के कारण क्या हो जाएगा, यहाँ नेगेटिव चार्ज अट्रैक्ट होकर इधर आ जाएगा इस प्लेट का, और पॉजिटिव चार्ज इससे क्या होगा, रिपेल होकर थोड़ा दूर चला जाएगा। फिर अपने इस प्लेट का जो एक्सटर्नल साइड थी उसको क्या कर दिया था, ग्राउंड कर दिया था, मतलब अर्थ से कनेक्ट कर दिया। तो अब अर्थ से इलेक्ट्रॉन आएँगे, कुछ इलेक्ट्रॉन क्या होंगे, इधर आएँगे, और वो इलेक्ट्रॉन जो ये बाहर वाला चार्ज है ना, एक्सटर्नल चार्ज, इसको न्यूट्रल कर देंगे। और इस प्लेट पे अगर इस प्लेट को प्लस क्यू चार्ज दिया है तो इस प्लेट पे माइनस क्यू चार्ज आ जाएगा और ये एक कैपेसिटर की तरह वर्क करने लग जाएगा। इसके बीच का क्या बन जाएगा, यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड बन जाएगा। ये आपका पैरेलल प्लेट कैपेसिटर था, जिसको नहीं आता ये बच्चों वो उस प्रीवियस वीडियो देख लो या प्रीवियस नोट्स आप पढ़ लो, उसमें आपको पता लग जाएगा। तो अब देखो बिल्कुल वैसी ही चीज़ इसमें होती है, बस इसमें आपको एक चीज़ ये ध्यान रखनी है कि जो आपको चार्ज देना है, पहले आप चार्ज दे रहे थे एक प्लेट को और वो चार्ज कैसा था, प्लस क्यू चार्ज था, लेकिन अब आपको इंटरनल क्या करना है, इंटरनल जो छोटा स्फीयर है उसको चार्ज देना है और वो चार्ज आपको माइनस क्यू देना है यहाँ पर, ठीक है। माइनस क्यू चार्ज आपको यहाँ पे देना है। आपको बस इतना याद रख लो भी यहाँ प्लस क्यू दिया था, यहाँ माइनस क्यू देना, उसके अपोजिट देना है। अब ऐसा ही क्यों किया, माइनस क्यू ही क्यों दिया, तो देखो प्लस क्यू भी आप दे सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन मैं आपकी बच्चों बुक के हिसाब से चल रहा हूँ। आप प्लस क्यू चार्ज दे सकते हो, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन उससे क्या होगा, थोड़ा सा उल्टा हो जाएगा, थोड़ा सा चेंज आ जाएगा यहाँ पे। फिर आपको क्या होगा, नोट्स में आपको अलग पढ़ने को मिलेगा, बुक में आपको अलग पढ़ने को मिलेगा, तो कन्फ्यूजन क्रिएट हो जाता है उससे, ठीक है। तो तभी मैं आपको बुक के थोड़ा सा हिसाब से चला रहा हूँ कि अपने क्या करते हैं, इंटरनल वाले को माइनस क्यू चार्ज दे देते हैं स्फीयर को। तो अब जब इस स्फीयर को माइनस क्यू चार्ज देंगे तो ये माइनस क्यू चार्ज इसकी सरफेस पे इक्वली डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा, यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। अब इसकी सरफेस पे क्यों होगा, अंदर क्यों नहीं जाएगा, बता सकते हो? तो उसका रीज़न आपको पता ही है भी अगर तो ये चाहे तो ये होलो स्फीयर हो और चाहे सॉलिड स्फीयर हो, तो ये एक कंडक्टिंग स्फीयर है और कंडक्टर के हमेशा जो चार्ज होता है वो सरफेस पे प्रेजेंट रहता है, अंदर कभी भी नहीं जाता, कंडक्टर के सरफेस पे प्रेजेंट रहता है। और क्यों नहीं जाता अंदर, वो मैं आपको चैप्टर सेकंड में एक अलग वीडियो बना के उसमें सारा कुछ बता चुका हूँ ऑलरेडी, ठीक है। तो आप वहाँ से वो समझ लेना। तो आपको जो माइनस क्यू चार्ज दोगे वो ये ब्लू कलर में जो ये माइनस के साइन लगे हुए हैं वो इसकी सरफेस पे क्या हो जाता है, यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है। समझ आया इतनी बात? माइनस क्यू चार्ज दे दिया। अब होगा क्या, बिल्कुल वही प्रोसेस यहाँ पे होगी जो पैरेलल प्लेट कैपेसिटर में होती थी। अब क्या होगा कि जो प्लस क्यू चार्ज है, अब जो बाहर वाला स्फीयर है उस पर कोई चार्ज नहीं है, जो एक्सटर्नल स्फीयर है। तो अब जब आपने अंदर वाले को माइनस क्यू चार्ज दिया तो बाहर वाले पर क्या हो जाएगा, एक्सटर्नल स्फीयर पर प्लस क्यू चार्ज अंदर की ओर इंड्यूस हो जाएगा और माइनस क्यू चार्ज इसके बाहर वाली साइड आ जाएगा। ऐसे बाहर वाली साइड क्या आ जाएगा, माइनस क्यू चार्ज आ जाएगा, ठीक है ना। तो वो माइनस क्यू मैंने शो नहीं किया, क्यों नहीं शो किया वो अभी आपको बताता हूँ। भाई ये माइनस क्यू चार्ज क्या हो जाएगा, बाहर वाली साइड आ जाएगा और प्लस क्यू चार्ज अंदर वाली साइड आ जाएगा। अब अपने क्या करेंगे कि जो एक्सटर्नल स्फीयर है उसका जो उसके दो लेयर्स हैं या दो सरफेसेस हैं, एक इंटरनल है और एक एक्सटर्नल है, ठीक है। बाहर वाला स्फीयर है, मान लो स्फीयर ऐसा है तो इसकी दो सरफेसेस हैं, एक अंदर और एक बाहर, ठीक है। बीच में तो क्या स्फीयर जितना मोटा है वो मोटाई होगी, थिकनेस होगी उसकी, तो एक बाहर और एक अंदर। तो अंदर वाली साइड प्लस क्यू और बाहर वाली साइड माइनस क्यू। तो अब इसको बाहर से अपने क्या कर देते हैं, यहाँ एक वायर लगाते हैं इसके साथ और उसको ग्राउंड से अटैच कर देते हैं, मतलब अर्थ के साथ कनेक्ट कर देते हैं। तो ये वाला माइनस जो चार्ज है, नेगेटिव चार्ज है, तो अब क्या होगा, ये वाला चार्ज फ्लो होके, मतलब ये जो इलेक्ट्रॉन है फ्लो होके कहाँ चले जाएँगे, अर्थ के अंदर चले जाएँगे, और ये जो बाहर वाला चार्ज है ये सारा क्या हो जाएगा, ख़त्म हो जाएगा, माइनस जो चार्ज है यहाँ पे, ठीक है। तो इसके इंटरनल जो सरफेस है या इंटरनल इसका पार्ट है जो, उस पर क्या बचेगा आपके पास, ओनली प्लस क्यू चार्ज बच जाएगा, ठीक है। तो अब क्या हुआ कि दो स्फीयर्स आ गए अपने पास, एक पे माइनस क्यू चार्ज है, एक पे प्लस क्यू चार्ज है। तो ये जो मैंने एरो लगा रखे हैं प्लस से लेके माइनस की तरफ, ऐसे सेंटर के टुवार्ड्स क्या बन जाएगा, एक इलेक्ट्रिक फील्ड का फॉर्मेशन हो जाएगा इसमें। और ये वाली जो डिवाइस है ये किसकी तरह वर्क करने लग जाएगी, एक स्फेरिकल कैपेसिटर की तरह वर्क करने लग जाएगी। क्योंकि देखो पैरेलल प्लेट कैपेसिटर में आपने क्या किया था, एक प्लेट को प्लस क्यू चार्ज दिया था और एक पे माइनस क्यू चार्ज दिया था, और बीच में क्या हो गया था, यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड जनरेट हो गया था ई। तो अब बिल्कुल वैसी चीज़ अपने यहाँ पे की है। तो अब बाहर ई वेक्टर की वैल्यू मैंने ज़ीरो लिखी है, क्योंकि आपको पता है यहाँ पे अगर मैं किसी भी पॉइंट पे ई वेक्टर की वैल्यू निकालूं तो चार्ज ही नहीं है बाहर, तो अंदर है तो अंदर वाला चार्ज अंदर ही रहेगा, बाहर नहीं आ सकता, क्योंकि जो कंडक्टिंग होती है कंडक्टर के जिस साइड चार्ज होता है उसी साइड प्रेजेंट रहता है, अंदर वाली साइड नहीं जाता वो, ठीक है, कंडक्टर को क्रॉस नहीं कर सकता जो चार्ज होता है। तो अब आपको समझ आ गया भी ये किस तरह से वर्क किया। अब जो कहानी मैंने आपको बताई है वो सारी यहाँ मैंने थ्योरी में लिख दी है। तो अब ये आपकी हेडिंग है यहाँ पे स्ट्रक्चर ऑफ स्फेरिकल कैपेसिटर। तो क्या है इसको पढ़ लेते हैं एक बार कि according to the figure a spherical capacitor is shown, यानी फिगर के अकॉर्डिंग आपको क्या है, एक स्फेरिकल कैपेसिटर शो किया गया है। It has two spherical, uh, two spherical conductors having radius Spherical capacitor is shown, sorry मैं कंडक्टर बोल गया इसको, कैपेसिटर आपको शो किया गया। इसमें क्या होते हैं, दो स्फेरिकल कंडक्टर्स होते हैं जिनकी radius R one and R two है और R one greater than R two आपने ले रखा है यहाँ पे। अगर R two greater than R one ले रखा हो तो आप R two greater than R one लिख दो, या आपने R one greater than R two ले रखा है। At first minus Q charge is given to the inner sphere. Inner यानी इंटरनल जो स्फीयर है उसको अपने माइनस क्यू चार्ज देते हैं and its outer surface on charge is given to the inner sphere and its outer surface. अब इसका देखो मतलब क्या है भी इनर स्फीयर, अब आपको इनर जो स्फीयर है, अंदर वाला स्फीयर है, इसकी आउटर सरफेस पे चार्ज देते हैं आप। ऐसे नहीं भी इसकी इनर सरफेस ये वाली है, क्योंकि स्फीयर है उसकी बाउंड्री है, उसका बाहर वाली और इंटर इनर वाली दोनों क्या होगी आपके पास स्फीयर, उसकी सरफेसेस अलग अलग होगी, एक अंदर वाली होगी और एक बाहर वाली। तो आप बाहर वाले स्फीयर, बाहर वाली सरफेस को क्या देते हो, माइनस क्यू चार्ज प्रोवाइड करवाते हो, ठीक है। अब नेक्स्ट क्या है, it is uniformly distributed over all the surface. ये क्या हो जाता है, सारे सरफेस पे यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है। Due to induction plus Q charge is induced inside the external sphere. अब इंडक्शन के कारण या इंडक्शन के कारण क्या होता है कि जो एक्सटर्नल स्फीयर है उसके इनर साइड क्या हो जाता है, प्लस क्यू चार्ज इंड्यूस हो जाता है और minus Q charge is induced outside the external sphere. Outside क्या हो जाता है, minus Q charge. Now outside of external sphere is grounded and only plus Q charge is present inside the external sphere. जो एक्सटर्नल स्फीयर है उसके इनसाइड क्या बचता है, जब अपने बाहर वाले को ग्राउंडेड कर देते हैं तो ग्राउंडेड करने के बाद जो आपका आउटसाइड स्फीयर है उसके इनर साइड, आउटसाइड के इनर यानी अंदर वाली साइड क्या होता है, प्लस क्यू चार्ज बच जाता है। And this arrangement is called spherical capacitor. और ये अरेंजमेंट क्या कहलाता है, spherical capacitor. तो बच्चों मेन चीज इसमें स्ट्रक्चर ही है समझने वाली। अब आगे जो कैलकुलेशन है ना वो बिल्कुल आसान है, तभी मैं आपको नोट से करवा रहा हूँ क्योंकि इसमें थ्योरी ज़्यादा थी और थ्योरेटिकल टॉपिक मैं आपको हमेशा नोट से ही करवाता हूँ, तो तभी आपको ये वाली थ्योरी समझ में आनी चाहिए मेन चीज़। तो अब आगे तो आप बिल्कुल आसान सी कैलकुलेशन है कर दोगे। अब अपने को क्या करना होता है, आपको मैंने एक चीज़ बताई थी कि CAPACITANCE CAPACITANCE फाइंड करनी है, कोई भी कैपेसिटर है तो उसकी CAPACITANCE फाइंड करनी होगी। तो अब आपके पास कौन सा कैपेसिटर है, SPHERICAL CAPACITOR है, इसकी सी आपको फाइंड करना है। तो सी फाइंड करने के लिए आपको क्या करना होगा, मैंने तीन स्टेप बताए थे आपको। सबसे पहले आप ई की वैल्यू लिखोगे, फिर उसके बाद वी की वैल्यू, और फिर C is equal to Q upon V से आप क्या कर दोगे, CAPACITANCE फाइंड कर लोगे। और मैंने इसका फॉर्मूला भी बताया था आपको, V is equal to E into D होता है। और एक चीज़ मैंने आपको और बताई थी कि अगर आपको किसी भी जो आपके पास शेप है उसके लिए वी की वैल्यू ऑलरेडी पता है, तो आपको ई की वैल्यू लिखने की ज़रूरत नहीं होती। अगर वी का डायरेक्ट फार्मूला पता है, जैसे अपने किसमें किया था, जो आपने टॉपिक किया था ना पीछे, कैपेसिटर सॉरी कंडक्टर के लिए, स्फेरिकल कंडक्टर के लिए जो अपने निकाली थी CAPACITANCE, उसके लिए आर अपॉन के फॉर्मूला निकाला था। या आप इसको क्या लिख सकते हो, four pi epsilon naught R लिख सकते हो, ठीक है। ये फॉर्मूला फाइंड किया था ना, तो वहाँ अपने ई की वैल्यू नहीं लिखी थी क्योंकि वहाँ पे स्फीयर है और स्फीयर के लिए अपने को पता है क्या होता है, के क्यू अपॉन आर क्या होती है, पोटेंशियल की वैल्यू होती है। तो जब अपने को डायरेक्ट पोटेंशियल पता होता है तो अपने क्या करते हैं, ई की वैल्यू नहीं लिखते, ठीक है। तो अब इसमें भी स्फीयर है तो इसमें भी ई की वैल्यू लिखने की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि इसमें क्या आ जाएगा, डायरेक्ट अपने वी की वैल्यू पुट कर सकते हैं, वी की वैल्यू अपने को स्फीयर्स के लिए पता है। तो अब बात आती है इसमें सबसे पहले एक पॉइंट लेने की, ठीक है। एक पॉइंट लेने की बात आती है भी अपने वी की वैल्यू कहाँ पे लिखे, भाई वी की वैल्यू आपको पोटेंशियल की वैल्यू लिखनी तो पड़ेगी, वो कहाँ पे लिखें। तो अपने देखो आप यहाँ पे पॉइंट ले सकते हो, यहाँ पे ले सकते हो, यहाँ पे ले सकते हो, इसकी सरफेस पर ले सकते हो, जहाँ मर्जी पॉइंट ले लो। अब क्योंकि क्या है, दोनों स्फीयर के बिटवीन ये वाला जो गैप होता है ना, ये गैप नेग्लिजिबल सा होता है, बहुत ही कम गैप होता है, तो आप पॉइंट को जहाँ मर्जी ले सकते हो, वो पॉइंट क्या माना जाएगा, इसके सरफेस पर ही मान सकते हैं अपने इसको, ठीक है। भी जो इंटरनल स्फीयर है उसके सरफेस पर ही है, क्योंकि ये वाला जो गैप है ये बहुत कम है, तो अपने कोई भी पॉइंट ले तो वो उसकी सरफेस पर अपने एज्यूम कर सकते हैं due to less gap, gap कम होने के कारण। तो अपने देखो क्या करते हैं, इसके सरफेस पे एक पॉइंट लेते हैं, कोई भी, आपको पॉइंट दिखाने की ज़रूरत नहीं है, ये पॉइंट ले लिया, मान लो पी पॉइंट ले लिया, इस पी पॉइंट पर अपने क्या करते हैं, पोटेंशियल की वैल्यू फाइंड करते हैं। तो अब देखो इस पे जो पोटेंशियल होगा वो दो चीज़ों के कारण होगा। एक तो जो ये वाला आपका स्फीयर है, इंटरनल स्फीयर, इसकी सरफेस पे पॉइंट है, तो इस पे माइनस क्यू चार्ज है, तो एक तो इसके कारण होगा, तो इसके कारण जो चार्ज, चार्ज के कारण हो जाएगा minus K Q upon R two, क्योंकि सरफेस वाला पॉइंट है ये वाला पी, तो के क्यू और ये सेंटर से कितनी डिस्टेंस पे है, आर टू डिस्टेंस पे है, ठीक है। अब अगर मैं बात करूं कि इस जो आपका एक्सटर्नल स्फीयर है उसके इनसाइड जो चार्ज है उसके कारण भी तो पोटेंशियल होगा, उसके कारण पोटेंशियल होगा, तो उसके कारण जब अपने पोटेंशियल की वैल्यू लिखेंगे तो इसकी सेंटर से जो डिस्टेंस है वो कितनी है आपके पास, आर वन है, तो इसके कारण जो पोटेंशियल आ जाएगा K Q upon R one आ जाएगा आपके पास। अब आप कहोगे भी सर आर वन डिस्टेंस तो ये वाली है भी यहाँ से लेके यहाँ तक, और आपने पॉइंट लिया यहाँ तक, तो आप इस डिस्टेंस को आर वन कैसे मान सकते हो? ये क्वेश्चन आपके दिमाग में आ सकता है भी अपने बाहर वाले स्फीयर के कारण यहाँ इस पॉइंट पर या इस पी पॉइंट पर जब पोटेंशियल की वैल्यू लिखेंगे तो नीचे अपने आर वन ही लेंगे। तो आर वन इस कारण लेंगे बच्चों क्योंकि आर वन और आर टू अप्रोक्सीमेट इक्वल से ही हैं, क्योंकि ये वाला जो गैप है ना, ये गैप बहुत ही ज़्यादा कम है। तो अपने क्या करते हैं, बाहर वाले स्फीयर के लिए आर वन लिख लेते हैं और इंटरनल के लिए आर टू लिख लेते हैं, और आर वन और आर टू की वैल्यू में ज़्यादा फर्क नहीं है। अगर आप मानते हो कि जो आर वन की वैल्यू है वो 10 सेंटीमीटर है, तो आर टू की जो वैल्यू होगी वो 9.9 सेंटीमीटर होगी, बस इतना ही फर्क है, ठीक है। तो तभी अपने क्या किया कि अपने पोटेंशियल की वैल्यू लिखते हैं कैसे कि let the radius of sphere A and B is R one and R two. R one और आर टू क्या है, स्फीयर की रेडियस है, ये फॉर्मूला डेरिवेशन है यहाँ पे। तो the potential on the surface of B due to O one charge, यानी कि जो बी का सरफेस है उस पर अपने जो पॉइंट लिया था पी, कोई भी पॉइंट पी ले लिया था, उस पर अगर पोटेंशियल की वैल्यू लिखूं किसके कारण, आपका जो ड्यू टू ओवन चार्ज, जो बी स्फीयर है उसके खुद के चार्ज के कारण, तो यहाँ पे आ जाएगा minus K Q upon R two आएगा बच्चों। यहाँ पे ये दूसरी गलती आ गई आज, ठीक है ना, लगता मेरा दिमाग सेट नहीं था नोट्स तैयार करते वक्त, क्योंकि मेरे खुद के एग्ज़ाम चल रहे हैं तो उस कारण थोड़ा सा टेंशन हो जाती है। तो आप इसको सही कर लेना, जो जो चीज़ें मैं सही करवाता हूँ ना वो नोट्स में सही कर लेना, कॉपी पर लिख लिया करो जब आप समझते हो इसको, ठीक है। तो minus K Q upon R two आ जाएगा। अब बिल्कुल दूसरी वही चीज़ की potential on the surface of B due to A या प्लस क्यू चार्ज। अब ए स्फीयर जो ए आपका, इसके कारण इस बी पॉइंट के, बी जो स्फीयर है इसके सरफेस पे पोटेंशियल की वैल्यू क्या आ जाएगी, K Q upon R one आ जाएगी, ठीक है। तो अब जो इसका सरफेस वाला पॉइंट है कि मान लो इंटरनल स्फीयर जो बी है इसके सरफेस पे आपने ये वाला पी पॉइंट लिया था, तो इस पे पोटेंशियल यानी वी की टोटल वैल्यू क्या हो जाएगी आपके पास, वी बी, क्योंकि ये वाला जो पॉइंट है ये बी स्फीयर पर प्रेजेंट है, तो इस पर पोटेंशियल की वैल्यू वी बी मान लेता हूं मैं, तो वी बी आपके पास V one plus V two के इक्वल आ जाएगी, इसके इक्वल आ जाएगी। और वी वन और वी टू के मान रख दो, वी वन और वी वन और वी टू की वैल्यू पुट कर दी तो ये आ गई, के क्यू दोनों में से कॉमन आ गया। अब ये प्लस का एक बटा आर वन बच रहा है यहाँ पे, और ये माइनस का एक बटा आर टू बच रहा है, तो माइनस एक बटा आर टू। अब आर वन आर टू यहाँ पे क्या करो आप, नीचे एलसीएम ले लो, तो आर टू इधर चला जाएगा और आर वन इधर चला जाएगा, तो R two minus R one ऊपर बचेगा। अब कई बच्चों को तो ऐसे एक एलसीएम लेने में कन्फ्यूजन हो जाता है यहाँ पे, तो आप इसको अलग से करके देख लेना भी एलसीएम कैसे लिया है इनका, ठीक है।
फिर आप समझ सकते हो। तो ये तो बच्चों आ गई वैल्यू जो बी स्फीयर है आपका, उसके सरफेस पे पोटेंशियल की वैल्यू आ गई, ठीक है। अब अगर ए स्फीयर के सरफेस पे या जो एक्सटर्नल सरफेस है इस पे अगर पोटेंशियल की वैल्यू की बात करता हूं तो ये जो एक्सटर्नल सरफेस है इसका, ये आपने अर्थ से ग्राउंडेड कर रखा है, तो अर्थ का पोटेंशियल कितना होता है, जीरो होता है, तो इसका पोटेंशियल भी जीरो हो जाएगा। किसका, आपने इंटरनल स्फीयर के आउटर सरफेस पे, इंटरनल स्फीयर और उसके आउटर सरफेस पे पोटेंशियल की वैल्यू जो लिख-, लिखी है वो आपके पास वी बी आ गई है, जो आपने अभी निकाली है। और अब अपने लिखते हैं कि जो एक्सटर्नल स्फीयर है उसकी आउटर सरफेस यानी वी ए की वैल्यू, तो एक्सटर्नल जो स्फीयर है उसका आउटर सरफेस सीधा डायरेक्टली ग्राउंड से कनेक्टेड है, और ग्राउंड से कनेक्टेड है तो ड-, ग्राउंड का पोटेंशियल और उसका पोटेंशियल क्या हो जाता है, सेम हो जाता है, तो इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी, ठीक है ना, जीरो हो जाएगी, क्योंकि अर्थ का जो पोटेंशियल होता है वो अपने जीरो एज्यूम करते हैं। तो अब the surface of a, uh, sphere A is grounded, so its potential is V A is equal to क्या आ जाएगा आपके पास, जीरो आ जाएगा। तो अब अपने ए और बी स्फीयर के जो सरफेस पे पोटेंशियल की वैल्यू है उसका पोटेंशियल डिफरेंस निकालना चाहें वी ए बी, तो V A minus V B आ जाएगा आपके पास, ठीक है। अब यहाँ पे आप ये समझ सकते हो, यहाँ पे बच्चों आपके मन में एक क्वेश्चन आएगा कि sir V A minus V B ही क्यों किया, V B minus V A क्यों नहीं किया, ठीक है। तो इसका रीज़न ये है बच्चों कि जो आपका, देखो वैसे कोई स्पेसिफिक रीज़न नहीं है इसका, लेकिन फिर भी मैं आपको बता देता हूँ, क्योंकि जो वी ए स्फीयर है उस पर क्या है, प्लस क्यू चार्ज है, और वी बी स्फीयर पे क्या है, माइनस क्यू चार्ज है, और प्लस क्यू वाला बड़ा पोटेंशियल और ये छोटा, तो बड़े में से छोटा माइनस कर दिया, ये कर दिया वैसे तो। लेकिन एक्चुअल में ऐसी कोई चीज़ नहीं होती भी आपको बड़े में से छोटे घटाना है या ब-, छोटे में से बड़ा, आप जो मर्जी घटा सकते हो, वो डिपेंड करता है आप पोटेंशियल किन किन पॉइंट पर निकाल रहे हो और आपका चार्ज कहाँ से कहाँ तक मूव हो रहा है, तो वो सारी प्रोसेस अलग होती है। तो आप यहाँ पे बस इतना याद रखो भाई जीरो में से घटाना है इसको, ठीक है। तो जीरो में से जब इसको माइनस कर दिया तो यहाँ पे क्या आ जाएगा आपके पास, जीरो माइनस ये आ जाएगा। अब ये वाला माइनस आप क्या करो, यहाँ अंदर भेज दो, तो जब आप अंदर भेजोगे तो जो ये R two minus R one है ये R one minus R two हो जाएगा, और वी ए बी आपके पास ये वाला आ जाएगा, ठीक है। अब आपके मन में एक क्वेश्चन ये उठ सकता है कि सर आपने तो वी बी की वैल्यू निकाली थी ना यहाँ पे, तो ये नीचे वाला वी ए बी वाला झंझट करने की ज़रूरत क्या थी, ठीक है। कई जनों के मन में ये क्वेश्चन आता है कि सर वी बी की वैल्यू जो ऊपर निकाली थी ये पड़ी तो थी। तो बच्चों ये सिर्फ एक स्फीयर के कारण आप वैल्यू लिखते हो। जब आपने क्या किया था कि जब आपने पैरेलल प्लेट कैपेसिटर की CAPACITANCE फाइंड की थी तो आप क्या करते थे उसमें, जो उसमें आप लिखते थे ना वी की वैल्यू, वो एक्चुअल में पोटेंशियल डिफरेंस होता था किसका, इस प्लेट के पोटेंशियल और इस प्लेट के पोटेंशियल दोनों का डिफरेंस होता था, ठीक है। वो डिफरेंस कैसे, वैसे तो आप वहाँ पे पोटेंशियल डिफरेंस फाइंड नहीं करते थे, डायरेक्ट ई इंटू डी लिखते थे, लेकिन जो आप ई की वैल्यू लिखते थे यहाँ पे, ये एक प्लेट के कारण ई थोड़ा होता है, ये ई दोनों प्लेट्स के कारण होता है। सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नॉट इसकी वैल्यू आती है, और ये सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नॉट किससे बनता होता है, sigma upon two epsilon naught और प्लस में सिग्मा अपॉन में टू एप्सिलॉन नॉट, इन दोनों के सम से बनता है ये सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नॉट। और ये वाली इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू दोनों प्लेट के लिए होती है, तो जो ये आप इलेक्ट्रिक फील्ड लिखते हो ना, ये दोनों प्लेट का कंबाइन इलेक्ट्रिक फील्ड होता है, किसी एक प्लेट का इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं होता ये वाला। तो अब यहाँ पे जो पोटेंशियल लोगे, तो जब आपका कैपेसिटर बना ही दो चीज़ों से है तो आपको पोटेंशियल डिफरेंस ही लेना पड़ेगा। वहाँ पैरेलल प्लेट में अपने पास पोटेंशियल डिफरेंस वाला झंझट ही नहीं था, क्योंकि वहाँ इलेक्ट्रिक फील्ड अपने ऑलरेडी दोनों प्लेट्स के लिए लिख रहे थे, लेकिन यहाँ पे अपने को पोटेंशियल डिफरेंस दोनों के लिए लिखना पड़ेगा, ठीक है ना। तो तभी यहाँ पे वी ए बी बराबर V A minus V B निकाला है, क्योंकि दो प्लेट्स ले रखी हैं आपने, और यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं था, पोटेंशियल डायरेक्ट निकाल रहे हैं अपने, तो आपको ये निकालना पड़ा, ठीक है। अब नेक्स्ट क्या आ जाएगा, जब आपके पास पोटेंशियल डिफरेंस आ गया तो CAPACITANCE फाइंड करनी है, C is equal to Q upon V से, तो Q और अपॉन में V, ठीक है, और Q से Q cancel हो जाएगा, और ये वाला क्या आ जाएगा, आर वन आर टू ऊपर चला जाएगा और R one minus R two नीचे। तो आपके पास जो CAPACITANCE की वैल्यू आएगी R one R two upon K और R one minus R two. देखो ज़्यादातर न्यूमेरिकल लगभग आप ऐसे मान लो भी 99% न्यूमेरिकल में ये फॉर्मूला यूज होता है ऐसे, लेकिन आपकी बुक में थोड़ा सा इसको और मॉडिफाई करके लिख दिया, क्योंकि आपको पता है K is equal to one upon four pi epsilon naught होता है, तो यहाँ पे वन अपॉन के आ रहा है, तो वन अपॉन के की वैल्यू अगर मैं यहाँ से निकालूं तो ये वाला यहाँ भेज दो और इसको इधर भेज दो, तो four pi epsilon naught R one R two और बटे में R one minus R two, ठीक है। ये आपके पास क्या आ जाएगी, CAPACITANCE की वैल्यू आ जाएगी, जो आपका क्या है, स्फेरिकल कैपेसिटर है, ठीक है। अब एक चीज़ यहाँ पे आपको मैं रट्टा मरवा रहा हूँ, रट्टा क्या एक तरह की ट्रिक ही है कि आपका ये फॉर्मूला गलत ना हो, क्योंकि बहुत सारे बच्चों को कन्फ्यूजन यहाँ पे हो जाता है कि यहाँ जीरो में से माइनस करें तो कौन सा माइनस प्लस करना है, या कई बार एलसीएम लेते हुए आप क्या कर देते हो, प्लस माइनस का यहाँ पे उल्ट पुल्ट कर देते हो। तो आपको एक चीज़ मैं याद रख करवाना चाहूँगा यहाँ पे, जिससे आपका ये फॉर्मूला कभी नहीं गलत होगा, और वो चीज़ क्या है कि आपने यहाँ पे देखो आर वन और आर टू कैसे एज्यूम की थी, जो आर वन रेडियस थी वो आपके बड़े स्फीयर की थी और जो आर टू रेडियस है वो आपने छोटे स्फीयर की ले रखी है, ठीक है। तो अब जो आपका लास्ट में फाइनल आंसर आ रहा है उसमें R one minus R two मतलब बड़े स्फीयर में से छोटे स्फीयर की रेडियस माइनस हो रही है।
तो आपको क्या करना है, हमेशा ये चीज़ याद रखनी है भी बड़े स्फीयर की रेडियस में से छोटे स्फीयर की रेडियस लास्ट में आंसर में माइनस आ जाती है। तो अगर आपने माइनस में यहाँ कहीं गलती कर भी दी तो वो गलती आपकी यहाँ सुधर सकती है अगर आपको ये चीज़ पता हो, ठीक है। भी बड़े स्फीयर की रेडियस में से छोटे स्फीयर की रेडियस आपको क्या कर देनी है, माइनस कर देनी है, तो आपका आंसर आ जाएगा बच्चों, ठीक है। तो ये आ गया आपके पास। अब अगर मैं यहाँ पे एक चीज़ आपको और कहूँ कि अगर यहाँ पे मैं R1 और R2 को इंटरचेंज कर दूँ, भी इसको R2 मान लूँ और इसको क्या मान लूँ, R1 मान लूँ, तो जो आपका फॉर्मूला है बस उसमें क्या है, एक चेंज आएगा। क्या आएगा कि ऊपर वाला R1 R2 तो पड़ा रहेगा, यहाँ R2 आ जाएगा और यहाँ R1 आ जाएगा बस, क्योंकि तब बड़े R2 greater than R1 होगा तो R2 में से R1 minus में आ जाएगा। तो बड़े में से छोटा माइनस करना है, ऊपर रेडियस चाहे जैसे मर्जी ले लो आप। तो मुझे उम्मीद है आपको इतना जो काम है वो समझ में आ गया होगा, इतना डेरिवेशन समझ में आ गया होगा। अब कुछ देखो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं बच्चों आपके सामने, जो यहाँ पे आप स्पेशल केसेस के फॉर्म में इसको मान सकते हो, भी स्पेशल केस जैसे होते हैं, ठीक है। तो एक तो सबसे पहले पॉइंट यहाँ पे ये है कि it is clear that the capacitance of a spherical capacitor is inversely proportional to the difference of radius of both the spheres. अब देखो ऊपर आपको मैंने क्या किया था, एक पॉइंट बताया था, उस पॉइंट की एक्सप्लेनेशन यहाँ पे होगी। ऊपर ऊपर पॉइंट में मैंने ये बताया था कि जो आप स्फेरिकल कैपेसिटर बनाते हो जब उसमें दोनों स्फीयर की रेडियस को अप्रोक्सीमेट इक्वल मानते हो, तो वो इक्वल अपने क्यों मानते हैं उसका रीज़न अब अपने को यहाँ पे पता लगेगा। तो आपको देखो यहाँ पे एक चीज़ पता लग रही है कि यहाँ पे जो C की वैल्यू है यानी CAPACITANCE की वैल्यू है वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल आ रही है दोनों स्फीयर की रेडियस के डिफरेंस के, दोनों स्फीयर की रेडियस के डिफरेंस की क्या आ रही है इनवर्सली प्रोपोर्शनल। मतलब कि अगर आपकी जो स्फीयर है उसके रेडियस का डिफरेंस कम है तो ये वाली वैल्यू क्या हो जाएगी, बड़ी हो जाएगी, और अगर इसकी वैल्यू ज़्यादा है तो ये वाली वैल्यू क्या हो जाएगी आपकी, कम हो जाएगी ऑटोमेटिक। तो आपको तो CAPACITANCE मैक्सिमम चाहिए, मैक्सिमम ज़्यादा से ज़्यादा चाहिए, तो CAPACITANCE ज़्यादा से ज़्यादा हो तो आपका डिफरेंस क्या हो, कम से कम होना चाहिए दोनों का, आर वन और are to का। तो मतलब दोनों का डिफरेंस कब कम होगा, अगर आपको मैं कह दूं कि आर वन are to, ये आर वन और are to है, ठीक है, और यहाँ इनका मैं डिफरेंस लिख रहा हूँ R one minus R two. अगर मैं बाहर वाले आर वन की वैल्यू टेन लिखता हूँ यहाँ पे और इसकी लिखता हूँ वैल्यू फाइव, तो दोनों का डिफरेंस यहाँ पे क्या आ जाएगा, फाइव आ जाएगा। और अगर मैं यहाँ लिखता हूँ टेन और यहाँ पे लिखता हूँ नाइन, तो यहाँ दोनों का डिफरेंस वन आ रहा है। तो जब दोनों की रेडियस में क्या होगी, लगभग सेम सी रेडियस होंगी, तब उनका डिफरेंस उतना ही कम आएगा, और डिफरेंस कम आने से जो CAPACITANCE है उसकी वैल्यू हाई आती है अपने पास, ठीक है। तो CAPACITANCE की वैल्यू हाई करने के लिए अपने दोनों स्फीयर का साइज क्या रखते हैं, अप्रोक्सीमेट सेम रखते हैं।
तो ये आपको क्वेश्चन पूछा भी जा सकता है कि जो आपका SPHERICAL CAPACITOR है उसमें दोनों स्फीयर का साइज सेम सा कैसे क्यों लेते हैं, अपने रीज़न क्या उसके पीछे, तो उसका रीज़न आप ये बता सकते हो कि क्या है, it is clear that the capacitance of SPHERICAL CAPACITOR is inversely proportional to the difference of radius of both the spheres, so to increase the capacitance this difference must be very small. तो अपने को CAPACITANCE इंक्रीज करने के लिए ये वाला जो डिफरेंस है ये क्या होना चाहिए, बहुत ही स्मॉल होना चाहिए। For this we take both the sphere approximate same size, अपने दोनों स्फीयर्स क्या करते हैं, लगभग सेम साइज के लेते हैं, ठीक है। अब दूसरा पॉइंट यहाँ पे क्या दिया हुआ है, दूसरा आपने एक एज्यूम किया हुआ है कि if a dielectric medium of dielectric constant epsilon R, epsilon R उसका क्या है, डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट है, वो प्रेजेंट हो दोनों स्फीयर के बिटवीन। तो अब यहाँ पे आपको मीडियम वाला, सो वही फॉर्मूला आपको क्या करना होता है, एप्सिलॉन नॉट की जगह एप्सिलॉन नॉट एप्सिलॉन आर लिखना होता है। जब एप्सिलॉन आर वाला क्या आ जाता है, कोई डाइइलेक्ट्रिक मीडियम आ जाता है। तो अब अपने फोर पाई एप्सिलॉन मीडियम लिखा जब CAPACITANCE का फॉर्मूला लिखा, और एप्सिलॉन मीडियम आपको पता है एप्सिलॉन नॉट एप्सिलॉन आर के इक्वल होता है, तो ये फॉर्मूला आ गया। अब इसमें four pi epsilon naught R one R two और नीचे R one minus R two, ये डायरेक्ट CAPACITANCE की वैल्यू आ रही थी जब आपके दोनों स्फीयर के बिटवीन कोई मीडियम प्रेजेंट नहीं था, ठीक है। तो अब जब मीडियम प्रेजेंट कर दिया तो CAPACITANCE क्या होगी, एप्सिलॉन आर टाइम्स इंक्रीज होगी। तो आपको ये भी आ सकता है कि prove that the capacitance of a SPHERICAL CAPACITOR is epsilon R times when a dielectric medium placed between the both spheres, ठीक है। दोनों स्फीयर के बिटवीन अपने क्या कर देते हैं, जब एक डाइइलेक्ट्रिक मीडियम फिल कर देते हैं तो जो CAPACITANCE है उनकी वो क्या हो जाती है, एप्सिलॉन आर टाइम्स इंक्रीज हो जाती है, ठीक है। तो अब वही चीज़ है। अब एक स्पेशल केस यहाँ पे और दिया हुआ है क्या, कि अगर आपने एज्यूम कर लें, ये देखो एजम्पशन पे है, एक्चुअल में ऐसा नहीं होता, एज्यूम करके इन्होंने ऐसा कर रखा है कि आर वन को तो इनफाइनाइट एज्यूम कर लें और आर टू को कैपिटल आर। तो अब देखो four pi epsilon naught R one R two आता है, तो आर टू को तो कैपिटल आर और आर वन को इनफाइनाइट, और नीचे भी R one minus R two यानी इनफाइनाइट, इनफाइनाइट माइनस आर। तो इनफाइनाइट में से कुछ वैल्यू माइनस करेंगे तो इनफाइनाइट रहेगा, तो यहाँ इनफाइनाइट और इनफाइनाइट कैंसिल होके यहाँ पे बचेगा four pi epsilon naught R. तो पहली बार आपने इनफाइनाइट को कैंसिल होते हुए देखा, लेकिन देखो वैसे तो अगर मैथमेटिक्स में इसमें इसको देखें तो ऐसा नहीं कर सकते अपने, क्योंकि इनफाइनाइट अपॉन इनफाइनाइट क्या होता है, एक जो इनडिटर्मिनेंट फॉर्म बोल देते हैं इसको, इसको अपने कैलकुलेट नहीं कर सकते। लेकिन यहाँ पे चलो इन्होंने अप्रोक्सीमेट रिजल्ट लगा के कर दिया, तो बुक में आपको डायरेक्ट आपको ये वाला स्टेप नहीं दिया हुआ बुक में, क्योंकि उनको भी पता है कि ये वाला स्टेप पूरा सही नहीं होता, ऐसे मैथमेटिक्स में नहीं होता। उन्होंने ऐसे मान के और आपको लास्ट में ऐसे आंसर दे दिया, लेकिन हुआ कैसे ये वो मैंने आपको बता दिया। तो अब इसका मतलब क्या है कि अगर अपने जो एक्सटर्नल स्फीयर है उसकी रेडियस इनफाइनाइट मान लें, भाई एक्सटर्नल स्फीयर है वो इनफाइनाइट पे हो और जो इंटरनल स्फीयर है उसकी रेडियस फिक्स हो कोई ना कोई, तो क्या होगा कि which is the capacitance of an isolated spherical conductor. तो जो इसकी CAPACITANCE आएगी वो स्फेरिकल कंडक्टर की CAPACITANCE की इक्वल आएगी। तो spherical conductor can be assumed as a spherical capacitor with outer surface at infinity. तो एक स्फेरिकल जो कंडक्टर होता है आपके पास उसको अपने क्या एज्यूम कर सकते हैं, एक स्फेरिकल कैपेसिटर एज्यूम कर सकते हैं। और कैसा कैपेसिटर, जिसका जो आउटर स्फीयर है, आउटर स्फीयर है जिसका, वो कहाँ पे हो, इनफाइनाइट पे प्रेजेंट हो, ठीक है, मतलब इनफाइनाइट साइज का हो। तो इनफाइनाइट तो कुछ होता ही नहीं है, मतलब ओनली इंटरनल स्फीयर है अपने पास, ऐसा कह सकते हो, ठीक है। ये पॉइंट हो गया, चलो एक। अब नेक्स्ट पॉइंट इसमें क्या दिया हुआ आपको, नेक्स्ट पॉइंट दिया हुआ है कि if both R one and R two are very large and R one minus R two, R one minus R two आपको क्या दिया हुआ है यहाँ पे, लगभग इनका R one minus R two दोनों का डिफरेंस आपको डी कांस्टेंट दिया हुआ है। तो आपको क्या कह, क्या कहा है यहाँ पे कि जो आर वन आर टू दोनों का मल्टीप्लाई है वो फार, फोर पाई आर स्क्वायर या ए के इक्वल मान सकते हैं, जो कि स्फीयर का क्या हो जाता है, सरफेस एरिया हो जाता है फोर पाई आर स्क्वायर, और कैपिटल आर यहाँ पे R one plus R two upon two होता है। तो ये आपका फॉर्मूला कहीं नहीं यूज होता, ना ही इस पर कोई न्यूमेरिकल आता, आपको वैसे दे दिया, और अप्रोक्सीमेट ये सही भी नहीं होता। ये सही कब होता है, अप्रोक्सीमेशन ये कब लगा सकते हैं, जब आपके दोनों स्फीयर्स क्या हों, प्लैनेट्स के साइज के हों, मतलब जितनी अर्थ बड़ी है इस अर्थ से भी बड़ा आपका स्फीयर हो कोई, तो फिर आप ये फॉर्मूला लगा सकते हो। तो इतने बड़े स्फीयर की तो ना तो अपने को कभी CAPACITANCE फाइंड करनी पड़ती है और ना ही इसके बारे में इतना पढ़ना पड़ता है। तो ये चलो दे दिया, लेकिन इसको सीरियस नहीं लेना है आपको, इसमें से कभी क्वेश्चन नहीं आ सकता। तो अब आपको क्या करना है, इसको अगर आपके याद होता है तो ठीक है, नहीं तो छोड़ देना। आपको बुक में ये भी नहीं दिया हुआ, यहाँ पे भी जो आर है वो क्या चीज़ है, ये आर मैंने फाइंड किया कई बुक्स में, तो एक बुक में जाकर मुझे मिला कि इसको लगभग अपने ऐसे मानते हैं भी दोनों की रेडियस का मीन निकाल लेते हैं, ठीक है, ये कर लेते हैं। अब नेक्स्ट देखो बच्चों, आपके पास जो आता है वो आता है आपके पास एक एग्जाम्पल, ठीक है, एग्जाम्पल आता है आपके पास, क्या दिया हुआ आपको एग्जाम्पल में, ये एग्जाम्पल आपका 4.12 ही है बुक का, यहाँ तो पूरा नहीं दिखेगा, मैं आपको बुक खोल के वहाँ से करवा देता हूँ ये वाला एग्जाम्पल, ठीक है। तो देखो ये वाला एग्जाम्पल है 4.12, इसमें क्या दिया हुआ आपको, the radii of inner and outer spheres of spherical capacitors is are 2 metre and 1 metre A dielectric medium of dielectric constant epsilon r is equal to 8 filled between space them, calculate the capacitance of capacitor. अब यहाँ पे देखो क्या दिया हुआ आपको, एक चीज़ गलत दे दी इन्होंने। वो गलत चीज़ क्या है कि हिंदी मीडियम की बुक में तो सही है, आपकी गलती ये दी हुई है कि यहाँ तो आउटर आना था और यहाँ इनर आना था, क्योंकि आउटर स्फीयर जो होता है उसकी रेडियस बड़ी होती है और इनर की छोटी होती है। ऐसा तो पॉसिबल ही नहीं है कि बाहर वाला जो स्फीयर है उसकी रेडियस बड़ी ले ले और अंदर वाले की छोटी ले ले। आप ऐसे कर, कर सकते हो क्या, 1 मीटर रेडियस वाला अगर आपको स्फीयर दे दो उसमें 2 मीटर रेडियस वाला स्फीयर आप फिल कर दो, उसमें रख दो, ऐसा कभी भी पॉसिबल नहीं है। तो इनर और आउटर की पोजीशन चेंज कर लेना, यहाँ पे आउटर और इनर आ जाएगा, ठीक है। 2 मीटर और 1 मीटर है तो मतलब आर वन आर टू की वैल्यू आपको पता लगी, आर वन टू मीटर है और आर टू कितना है, 1 मीटर है। एप्सिलॉन आर आपको पता है, तो कैलकुलेट द CAPACITANCE. तो CAPACITANCE कैलकुलेट करने के लिए अपने क्या फॉर्मूला लगाएंगे, देखो यहाँ पे 4 pi epsilon naught epsilon R R one R two upon में R one minus R two. तो सभी की वैल्यू पुट करो तो जो आपके पास लास्ट में आ जाएगा 1.789 नैनो फैरेड इसका आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो ये आपकी बुक से एक क्वेश्चन था छोटा सा जो इस टॉपिक से रिलेटेड था। अब नेक्स्ट पार्ट में अपने इसके क्वेश्चंस discuss करेंगे जो अब तक के चैप्टर में आ चुके हैं। देखो क्वेश्चन आपको सारे इकट्ठे मैं करवाता हूँ, रीज़न उसका ये है, देखो आपको हर एक टॉपिक के साथ मैं 10 10 15 15 न्यूमेरिकल भी करवा सकता हूँ, एक टॉपिक करा के उसके अलग से क्वेश्चन भी करवा सकता हूँ, लेकिन ना ही तो अपने पास इतना टाइम है। और अगर मैं ऐसा करवाता हूँ तो वो क्या है कि आपको एग्ज़ाम के टाइम उसका लॉस हो जाएगा। कैसे? आपको हर एक वीडियो खोल के देखनी पड़ेगी भी सर ने ये वाला क्वेश्चन कौन सी वीडियो में करवाया था, ये वाला कौन सी में करवाया था। तो तभी मैं क्या करता हूँ कि जब चैप्टर का कुछ पार्ट कंप्लीट हो जाता है, मान लो यहाँ पे हाफ चैप्टर अपने कंप्लीट हो गया, तो अब इस हाफ चैप्टर में जितने एमसीक्यू आए हैं, कोई आपके वेरी शॉर्ट आंसर टाइप हैं, कोई न्यूमेरिकल, जितना भी कुछ आया हुआ है वो सारा मैं आपको अब करवा दूंगा, ठीक है। जिससे क्या हो जाता है कि न्यूमेरिकल की एक अलग वीडियो बन जाती है, जिसका आपको अब तो हो सकता है कि लगे कि सर आपने न्यूमेरिकल साथ-साथ नहीं करवा रहे, या क्या आप ऐसे कह सकते हो कि सर आप न्यूमेरिकल कम करवाते हो या और, लेकिन उसका आपको एग्ज़ाम के टाइम फ़ायदा बहुत होगा, क्योंकि तब पता क्या होता है, क्वेश्चन आप करते हो और क्वेश्चन आपका फंस जाता है कहीं ना कहीं पे, फिर आप ढूंढते हो भी कहाँ पे होगा। तो अब मैं उसके थंबनेल में पहले लिख देता हूँ भी ये वाली जो वीडियो है इसमें मैंने जो एमसीक्यू है वो तो ये ये वाले करवाए हैं, वेरी शॉर्ट आंसर टाइप ये ये वाले करवाए हैं, शॉर्ट आंसर टाइप ये करवाए हैं, न्यूमेरिकल इसमें ये नंबर वाले चौथा पाँचवा दसवां ऐसे करवाए हैं, ठीक है। तो उसे आपको ढूंढने में आसानी रहे तभी मैं न्यूमेरिकल के लिए थोड़ी सी अलग वीडियो बनाता हूँ, ठीक है। तो बच्चों मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। इस वीडियो में आपको कितना समझ आया, कितना अच्छी लगी ये वीडियो, कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताएं। तब तक के लिए thank you, have a nice day.